जी दोस्तों, ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे, ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे इस वक्त हम मालदेपुर में हैं, जहां गंगा बहती है। अब ये ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे के लिए ये जो साफ सफाई देख रहे हैं कि यही ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे का ये मार्ग है। दोस्तों, यहाँ से लेके महावीर घाट होते हुए हैबतपुर, महावीर घाट, विजयपुर सब वगैरह होते हुए आगे बढ़ रही माझी तक। तो दोस्तों, ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे को लेकर जिस तरीके से 2200, लगभग 2200 करोड़ की ये परियोजना है और लगभग 132 किलोमीटर लंबी है। बात करें जंगीपुर से रिविलगंज तक, जंगीपुर से रिविल रिविलगंज तक ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे को लेकर भारत सरकार ने अपना खजाना खोल दिया है। अब ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे पर काम शुरू हो चुका है। जैसा जो जानकारी है कि 2025 तक 2025 तक ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे पूर्ण रूप से बनकर तैयार हो जाएगा। चार फेज में काम हो रहे हैं ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे के, चारों तरफ काम बहुत तेजी से हो रहा है। तो हम इस वक्त मालदेपुर में आइए बात करते हैं। ये वही जगह है जहां भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दो बार आ चुके हैं अपनी जनसभा करने के लिए। एक बार उज्ज्वला का कार्यक्रम था, उस वक्त गैस वितरण का समारोह था, उसमें भारत के प्रधानमंत्री एक मई को आए थे उस वक्त। फिर इसके बाद लगातार दो चुनाव में दो हज़ार चौदह और 2019 के दो चुनाव में भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस जगह पे आ चुके हैं जहां ग्रीन फील्ड एक्सप्रेस वे बनने जा रहा है। बात करते हैं तमाम लोगों से, चूँकि कुछ लोग उधर हैं, लेकिन बात करते हैं मुन्ना राय जी से। जी नमस्कार।
जी नमस्कार।
जी मुन्ना राय जी, कहाँ से आ रहे हैं आप?
जी मैं तो यही अपना ग्रीन फील्डवे का मैं सड़क जो जा रही है, ग्रीन फील्ड जो जा रहा है, उसी का मैं मुआयना के लिए आया था, लेकिन बहुत तेज़ी पर इधर से काम चालू है, जो कि हर जगह काम हो रहा है।
जी मुन्ना राय जी, आपने बताया कि पहले मायावती का भी शिलापट यहाँ लगा था, लेकिन वो परियोजना अधर में लटक गई।
ऐसा है कि बहुत पहले मायावती जी ने भी जो सोच निखेरा था, बहुत अच्छा निखेरा था, लेकिन किसी कारणवश गंगा हाईवे पे, लेकिन वो किसी वश जो है कि फ्लॉप हो गया।
गंगा हाईवे की बात करें,
लेकिन आज के डेट में जो हमारे गांव और पूरे क्षेत्र का जो विकास हो रहा है इस रोड से, इस पूरे ज़िले का विकास है, ताकि यहाँ उतरने की भी व्यवस्था सुनने में आ रहा है कि यहीं से दिया जा रहा है, कट बनाया जा रहा है।
कट बनाया जा रहा है।
तो हमको उम्मीद है कि भाई जो भी सरकार चाहे जो भी रहे, जो सरकार अगर अच्छी काम करती है तो उसको मैं धन्यवाद देता हूँ, बधाई देता हूँ कि विकास के लिए और नौजवानों के रोज़गार के लिए कोई सरकार हो, हर सरकार को ऐसे ही काम करना चाहिए।
बात करते हैं जिससे आपने कहा कि ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे के बन जाने से ज़मीन जो बाढ़ में कटान में जो चली जाती तो बच जाएगी।
जी, ये हो गया कि जो ये ग्रीन फील्ड जा रहा है, ये पूरे ज़िले का, केवल हमारे गांव का ही नहीं, गांव वालों का तो जो किसानों का विकास हुआ वो तो अलग है, लेकिन इस ज़िले के लिए महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि जो ये बंधा बन रहा है, ये बहुत पहले बन जाना चाहिए था, लेकिन बहुत लेट से बन रहा है, तो भी किसानों की ज़मीन जो है कि अधिक से अधिक बच जाएगी और कटान से निजात मिलेगा और बंधे से जा रहा है, इसके लिए हम लोगों में बहुत खुशी है। अगर
बात एक ना आपने कहा कि मालदेपुर में जब कट बनेगा तो सारे लोग यहीं से उतरेंगे और यहीं से चढ़ेंगे, ये एरिया शुरू से खुशहाल हो जाएगा, ज़मीनें कीमत बढ़ जाएंगी ज़मीनों की,
बिल्कुल हो जाएगा, जहाँ ज़मीनों की कीमत बढ़ जाएगी, रोज़गार मिलने लगेंगे, क्योंकि यहाँ
बिहार का रास्ता भी नज़दीक हो जाएगा यहाँ से।
बिहार का देखिए, हमारे यहीं से यहीं से जो है कि हमारे सामने से ओ पार जाने के लिए पुल है, वहाँ जनेश्वर मिश्र पुल बना है। पहले ये पीपा का पुल वहाँ हुआ करता था, लेकिन इस समय हम लोगों के पास आ गया। हो सकता है कि भविष्य में, आने वाले भविष्य में बिहार के लिए हम लोगों के लिए दस मिनट का केवल रास्ता हो जाएगा।
ये दोस्तों ये राजपुर एरिया जाता है, ये चूँकि मालदेपुर का, ये जहाँ से सीधे जाएंगे राजपुर, जहाँ एक आश्रम है, तमाम शिष्य हैं उनके महाराज जी के जो वहाँ जाते हैं। दयाशंकर सिंह जो यहाँ के विधायक हैं बलिया के और उत्तर प्रदेश सरकार के परिवहन मंत्री हैं, वो कभी इसी रास्ते से मोटरसाइकिल से भी जाते हैं। और आगे पीपा का पुल है, गंगा उस पार आप जैसे पास करेंगे तो बिहार आएगा और बिहार का राजपुर आएगा, जहाँ उनके गांव है, मतलब दयाशंकर जी के। तो दोस्तों सर एक चीज़ और मैं जानना चाह रहा था कि ग्रीन फील्ड एक्सप्रेस वे का काम तेज़ी से चल रहा है, जैसे आपने बताया काम वर्क हो रहा है,
जी, तेज़ी से चल रहा है, काम वर्क हो रहा है। हम वही घूमने गए थे और फिर अभी आगे तक निकलेंगे ताकि वहाँ पर भी थोड़ा देख लिया जाए और उम्मीद करेंगे कि आप भी चलना है, थोड़ा चल चलिए तो अच्छा हो जाएगा।
चलिए चल चल चलते हैं। तो दोस्तों बस ग्रीन फील्ड एक्सप्रेसवे को लेकर यहाँ कट बनेगा। अभी आपने देखा कि दयाशंकर सिंह और सांसद वीरेंद्र सिंह मस्त लोगों ने ये कहा था कि मालदेपुर में कट बनेगा ताकि गाड़ियाँ यहाँ से उतरेंगी, यहाँ से चढ़ेंगी। रिविलगंज से जंगीपुर तक का ये 132 किलोमीटर लंबी ये परियोजना है, लगभग 2200 करोड़ रुपए इस पर खर्च होना है। फिर हम आपसे जुड़ेंगे। नमस्कार।